स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको लेकर चलते हैं वैशनो देवी माता के दर्शन कराने के लिए हाद जोड़के सभी बोलिए जय माता दी जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं यह है वैशनो देवी माता का भवन जहांपर तीन पिंडिया आपको पता होगा आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा कि अगर आप चंडिगर पंजाब यहां रहेनवाली साइट से आरे हो तो कितने कम खर्चे में आप यहांपर आ सक हर्याना के कालका शहर से हम अपनी यात्रा की शुरुवात कर रहे हैं ये ट्रेन कालका से सीधा वैश्णोदेवी माता रेलवे स्टेशन तक हफते में दो दिन चलती है और दो दिन वापिस आती है कालका से साथ बज़े डिपार्ट होके चंडिगड के रास्ते ये सुबा पांच पंतारा वैश्णोदेवी पहुंच आती है ट्रेन का की राया स्लीपर में दो सो पचासी रोपे और थर्ड एसी में साड़े साथ सो रोपे मात्र है ट्रेन एकुरेट साथ बज़े शाम को ये कालका से डिपार्ट कर चुके आप देख सकते हो जैसे आपको पता है सफर रात का है तो खाने पेने का अपने साथ लेकर चले या घर से ही खा कर चले पूरे एकुरेट पांच बीस पर हम यहां पहुंच चुके हैं हम पहुंच चुके वैशनो देवी रेलवे स्टेशन और काफी जादा भीट आप देख सकते हो अब देखते हैं यहां पर मारा कोवी टेस्ट होएगा कि नहीं हमारी तो सेकिंड लगी हुई है इन दोनों ने सेकिंड नहीं लगवाई है इनका कोवी टेस्ट होएगा चलो आपके दिखाते आपको जिन यात्रियों को वैक्सिनेशन की दोनों डोजीज लगी है उनको लाइन से यहां पर सर्टिफिकेट चेकिंग करवानी थी वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा कोवीट की पूरी रेगुलेशन आपको मैं बताने वाला हूं वही टेस्ट क की अगज़ आत्रह हमारी शुरू होती है रएलवेशेशन से जहां से आपको 20 रुपे का मात्र ओंटो मिलता है बान गंगा तक का पर हैड वहाँ से आपकोड़ के ट्रॉमेटर करके आपको जाना है चरन बादू का वहां से साड़े चेहार किलोमेटर करके आप पहुंच ज वहां से आप इवीकल भी ले सकते हो अगर आप पैदल नहीं चलना चाहते तो इवीकल भी आपके लिए एवलेबल है हिमकोटी मार्ग से भवन से धाई किलोमेटर का ट्रैक पैदल भैरो बाबा मंदिर पहुंचाता है या तो आप सो रुपे का रोपवे से भी जा सकते हो हमारी यात्रा के शुरुवात होती है रेलवेशेशन से 20 रुपे का हमने ओटो लिया है यह हमार को पहुंचाएगा बान गंगा यह यात्रा करने के लिए आपको करवानी होती अपनी रेजिस्टेशन जो कि आप बस्टेंड से यहां से करवा सकते हो आप चाहो तो ओन अब अपनी यात्रा शुरू करने से पहले यहां पर ना भी सकते हो सीडियों से जाएंगे 425 सीडियां चलो देखते हैं ठकान होते के नहीं जै मातादी सो 415 की सीडियां चड़ी ऐसा लग रहा है कि हजार से उपर चड़ी हमने 415 तो नहीं थी यारे और आपको बताना चाओंगा हमने यह जो यात्रा थी शुरू करी थी यहां से शुरूबात करी यहां से चलो नेक्स चड़के आपको बताते हैं कि यहां प्रतम दर्शन मंदिर चरन पादु का मंदिर यहां पर वैश्णो दिवी माता ने पीछे मूड के देखा था बहरोनात आ रहे कि नहीं आ रहे हैं और जब उन्होंने पीछे मूड के यहां लग गये थे जिसकारण यह मंदिर बनाया गया है चरन पादु का आप देख सकते हो मंदिर की यात्रा जब स्टार्ट करो गया तो यात्रा में सबसे पहले आपको यहीं मंदर देखने को मिलेगा आप देख सकते हो यहां से अद्गवारी के दर्शन यहां से हो रहे ह लगता है दो गंटे और लग जाएंगे मरग यहां पूंच ने चलिए आगे बढ़ते हैं जाए माता कि वाई सीडियों से जाओंगे तो ऐसी आलत होगी जसी इन स्पेस पानी की बोटल से ले ले येस इस रिकमेंडेट की रेस्ट ले पर ज्यादा रेस्ट ना ले दो से तीन ले फिर चले क्योंकि आप का फ्ना ला रहता है लो बना रहे गांच चले रहों कर दो अब कॉल में जारा ह कि अगर आंगे आपके पास पोरस्ट नमबर तब ही आप काल कर सकते तो आपके पास परice नमबर जालेका चाल जाएए 8 L O Jeho, Reliance Ho, Vodafone Ho, कोई भी नंबर नहीं चलेगा, आपके पास पोस्ट में नमबर है तब ही आपको कॉल कर सकते हैं, तो हम कॉल में लाएंगे, देखते हैं कितने पिछे राएंगे हैंगे हो चलिए जय अमाजादी तो जैसा कि आप देख सकते हो हम अर्दगवारी पहुंच चुके हैं इंदर प्रसा से दो रास्ते जाते हैं भवन की और एक साडे भवन बवन बेटरी कार से जाना है तो हमको लेना पड़ेगा आप यहां से अपनी बैटरी कार टिकेट्स की बुकिंग कर वाजके और जो जो की साड़े तीनसुर रुपे की साल से उबर के बच्चे की टिकट यहां पर लगती ही लगती है हमारे पास समय कम था क्योंकि हमारी शाम की बापसी थी तो हमने सोचा कि बैटरी कार से क्यों ना भवन तक जाया जाए और आप देख सकते हो पचास से उपर तो लोग खड़े वे लाइन में साथे तरस बजे के बाद कितने बजे खुलेगा काउंटर दिए वन थर्टी बी सिर्फ पच्छीस लोगों को मिलें कितने तीन गंटे हो गया तो अगर आपने रिक्षा से आगए जाना भवन के और तो आपको रेकमेंड करूंगा आठ बज़े यहां पर पहुंचे आठ बज लोगों को टिकट मिलती है उसके बाद 10-30 खुलता है तब 25 लोगों मिलती है फिर एक बजे खुलता है तब डेढ़ बजे खुलता है तब 25 लोगों मिलती है अगर अगर आप special category के वो जैसे आप handicap हो या a very sick person हो या all-age person हो तो आपको टिकट मिल जाएगी special case में या फिर आप यहां पर आपको पैसों की जूरत पड़े तो ATM भी है रास्ते में आपको भवन को रास्ता जा रहा है यहां पांच किलोमेटर दूर है अभी टाइम मैं बता देतों कितना हुआ सब्सक्राइब देखते कितने बच दक पहुंचते हैं आपको भवन पहुंचके मैं बताऊंगा कि कितना टाइम लगा यहां से हमारी दरा और लोगों की क्या चल रही है अगर हम वैश्नोदेवी कि यात्रा करना चाते हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप ट्रेन कि मैं बस से आरे हो तो रेलवैस्टेशन पर आपकी भी होगो कि आपने वैक्सिनेशन की डोसी लगवाई बंदाने ने लगवाई या मैंने दू सब्सेटेशन की डोसी कमप्लीट करिवीये तो मुझे सर्टिवीगेट दिखाना था चोँ जिपेड़ गर यों योंने वैक बट अगर आप आते हो पोजिटिव तो आपको महां पर आइसोलेट किया जाएगा तो रेगुलेशन यही है आपको मंदिर में अगर आपको तर्शन करने तो आपको लगाना पड़ेगा मास्क और पूरी सोचल डिस्टेंसिंग के साथ अंदर जाना पड़ेगा का जाता है माता वैशनो देवी की यातरा भारत की दूसरी सबसे जादा की जाने वाली यातरा है जिसमें हर साल सतर से असी लाग शरदालूयां पर माता के दर्शन करने आते हैं कि अधे चली देखते हैं कि इतनी देर में होते हैं बबन में आती का टाइम सुबह चे बज के बीच मिनट में और शाम में भी चे बज के बीच मिनट में जे माता दी जे माता दी जे माता दी जे माता दी तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं माता वैशनो देवी भवन के लुक्खे द्वार पर लोकल नमबर बोर्ड के बिलकुल सामने आपको देखेगी भेंट शॉप नमबर टू यहांपर दो तिन भेंट शॉप्स है और यहां पर श्राइन बोर्ड ने परशाद के रेट्स लिए और भेंट शॉप के बिलकुल सामने अगर आप रहना चाहो यहां पर रह भी सकते हो 120 रुपे पर बेट के हिसाब से आपको मनो कामना डॉर्मिटॉरी में आप बेट बुक करा सकते हो बट उसके लिए आपको जल्दी आना पड़ेगा यहां पर बुकिंग करनाने के लिए माता की गुफा के दर्शन करने के लिए आप साथ में परशाद पैसों के लावा कुछ भी नहीं लेकर जा सकते हो आपको सब समान लोकर में ही समिट कराके जाना पड़ेगा उसके लिए आपको फ्री ओफ कोछ ताला और चाबी मिल जाएगी यहां पर और लोकर्स की सुविदा यहां पर उपलब्ध है आप यहां पर अपना समान रखके जा सकते हो दर्शन होगे बहुत अच्छे दर्शन होगे अब हम जा रहे हैं धारवापा के दर्शन करने देखते है केबल कार में अगर हमां को सीट मिलती है तो केबल कार से जलेंगे नहीं तो पैल जाएंगे केबल कार के लिए तीन गुंटे की वेटिंग थी सो हमने सुचा पैदल ही चलते लेट नहीं तो लेट हो जाएंगे बहरो बाबा मंदिर की धाई किलोमेटर के चड़ाई यहां पर सबसे डिफिकल्ट चड़ाई है जिसे करने में हमें 40 मिनट का समय लग गया था और ये भी कहा जाता है भाहरो बाबा की दर्शन किये बिना आपकी यात्रा कभी भी पूरी नहीं होती बहरो बाबा का मंदिर काफी ज़्यादा हाईट पर है तो यहां पर मोसम हर वक्त अच्छा रहता है और यहां से माता वैशनो देवी का भवन भी देखने में बहुत ज़्यादा सुन्दर लगता है आप जैसा की वीडियो में देख सकते हो कि कितना सुन्दर दिखाई पड़ है अब हम नीचे को जा रहे हैं तीन बजे दर्शन हुए तीन बज के पंदरा मिनिट हुए हैं देखते हैं कितने बजे नीचे पहुंचते हैं हमारी छे बजे की ट्रेन है लेट्स गू जै बहरो बाबा के मंदिर से नीचे उतरते अगर आप यंग हो तो आपको ज्यादा स देख सकते हो मातावैश्नओदेवी रेलवे शेशन पोहुंच गए थे तो अगर आप एक ही दिन में अपनी यातरा करने हैं चाहों तो एक दिन में यातरा कर सकते हो सेम ट्रेन शे बजे माता वैशनो देवी रेलवेशेशन से कालका तक मिल जाएगे